Hey guys,
hello guys, तो आज हम लोग खेलने जा रहे हैं एक बार अपना दोस्त के साथ।
हाँ hey guys, welcome back to my YouTube channel Rudra Vihaan YouTube channel में आपका स्वागत है। तो रुद्र खेलने जा रहा है, लाइट कटा हुआ है यहाँ पे, तो वहाँ से जी जूता पहन रहे हैं खेलने जाने के लिए। बाहर में बारिश हो रखी है, तो रुद्र जी जूता पहन रहे हैं। क्या खेलने जा रहे हैं? तो रुद्र का दोस्त आयुष ले जा रहा है मेरा बेटा को खेलने के लिए। देखिए मेरे घर के बगल में काफ़ी झुंड है। तो गाइस
यहाँ पर हम लोग गाड़ी पार्किंग करते हैं।
यहाँ पे हम गाड़ी रखते हैं, हम लोग को जगह नहीं है, सामने में आपका मेन रोड है तो बिल्कुल भी जगह नहीं होता है, तो गाड़ी यहीं पे रखते हैं। और ये देखिए यहाँ पे काफ़ी हरियाली हरियाली है, क्योंकि हमारा झारखंड है तो आपको चारों ओर हर तरफ हरे भरे ही नज़र आएंगे। और बारिश का मौसम है, उस वजह से ज़मीन आपको गीला है नज़र आएगा। तो मैं आपको ले चल रही हूँ, रुद्र को लेके चलती हूँ अपना खेत। बाबू तुम्हारा खेत कहाँ है उसको बता दो। हाँ दादू काम कर रहे हैं, चलो ठीक है। तो मैं आप लोग को ले चलती हूँ अपना खेत, आपको मैं दिखाती हूँ जहाँ पे हमारा खेती बाड़ी होता है। तो गाइस ये देखिए पूरी तरह से ये ट्रैक्टर से जोता हुआ है, तो पूरी तरह से तैयार कर दिया गया है खेत को। मेरे ससुर जी रुद्र के दादू काफ़ी मेहनती हैं। ये वाला में हम लोग बादाम लगाते हैं, फिर अगला वाला मैं ले चलती हूँ आपको। अभी लगाया हुआ नहीं है, फ़िलहाल लग जाएगा, फिर मैं आप लोग को वीडियो बना के शेयर करूँगी। तो गाइस यहाँ पे भी जोता हुआ है, पर घास निकाला हुआ नहीं है क्योंकि बहुत मेहनत का काम है।
ज़्यादा नहीं लगा भाई, 4-5 लाइन।
इसमें भी कुछ कुछ खेती किया जाएगा, तो श्योरली मैं आप लोग को नहीं बता पा रही हूँ। इसमें तो बादाम के लिए पूरा तैयार किया गया है, इसमें कुछ किया जाएगा। फिर ये वो देखिए मेरे ससुर जी काम कर रहे हैं, आप लोग को दिख ही रहे होंगे, वो कुछ काम कर रहे हैं। मैं पास लेके चलती हूँ आप लोग को। तो गाइस देखिए
मेरे ससुर जी।
काम चल रहा है, मैं आपको दिखा दे रही हूँ। ये बाउंड्री किया हुआ है क्योंकि यहाँ पे खाने पीने का सब्जी वगैरह लगाया जाता है, इसलिए इसको हम लोग बाउंड्री करके रखे हैं लोहे की बाउंड्री से। ये हमारा गेट है, यहाँ से एंटर करते हैं।
पापा क्या कर रहे हैं? मिर्चा गाछी कर लिए? अच्छा, तो जैसे कि मैंने पूछा अपने ससुर जी से, वो बोले कि मिर्चा का गाछी किया हुआ है। देखिए, क्योंकि हम <clears throat> किसान घर के हैं, थोड़ा मोड़ा खेती बाड़ी होता है हमारे यहाँ, इसलिए मैंने आप लोगों को अपना खेत दिखाया। और जहाँ से हम अपने खेतों को सिंचाई करते हैं वो कुआं मैं आपको दिखा देती हूँ। ये जो कुआं है, इस हम अपने खेतों को सिंचाई करते हैं वो कुआं मैं आपको दिखा देती हूँ। ये जो कुआं है, इसी से हमारी खेती बाड़ी होती है। अभी तो पानी कम है बरसात के मौसम में, अभी कुछ दिन के बाद ये पूरा भर जाएगा। तो गाइस आप देखिए मेरे गांव का नज़ारा। I hope आप लोग को अच्छा लग रहा होगा। आप देख सकते हो खेती बाड़ी करने के लिए खाद वगैरह, गोबर का खाद गिरा दिया गया है। तो गाइस ये बगीचा है, इस बगीचे का नाम मधु बगीचा है।
चल जाएगा, डरावना वाला बोलिएगा।
ये मैं आपको दिखा दे रही हूँ खोखला पेड़। ये पेड़ काफ़ी डरावना है, इसके पीछे का कोई कहानी है। देखिए रुद्र जी आ गए हैं। रुद्र चलो तुम बता दो कि ये बहुत डरावना वाला पेड़ है, बता दो।
भाई तो गाइस यहाँ पे हॉय हॉय रहता है अभी।
तो गाइस मैं जब रुद्र छोटा था तो मैं इसे होय होय बोल के डराती थी।
मैं दादू बोलता था तुम
होय होय मीन्स डरावनी चीज़। तो ये
लोमड़ी नहीं कुकुर।
खोखला वाली पेड़ है, तो इसके पीछे की एक स्टोरी है, इसे मैं बताऊंगी। तो इस वीडियो में मैं नहीं बता पा रही क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबी चले जा रही है। तो अगर आपको हमारा ये गांव, हमारा ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगता है तो हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। बाय कर दो।